कि अरे जाकर पूछिए रामविलास जी से कि आपने दो विधायकों की की वजह से वो राज्यसभा चले गए हैं क्या? तो भूलेंगे नहीं कि मुख्यमंत्री ने किस तरीके से उनका अपमान किया।
नमस्कार, Bharat Live देख रहे हैं आप। राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव के बारे में अक्सर नीतीश कुमार चर्चा करते थे और कहते थे कि अपने बाप से पूछो वो क्या समय था, Bihar में उस समय क्या था। और कई बार मंच से तेजस्वी के सामने भी लालू प्रसाद के कार्यकाल को लेकर नीतीश कुमार ने बोला है। अब चिराग पासवान ने भी बोल दिया है। चिराग ने भी कहा है कि तेजस्वी यादव नीतीश कुमार के साथ बैठे रहते हैं और उनके पिता के कार्यकाल को लेकर नीतीश कुमार गुणगान करते हैं और वो गुणगान इस तरीके की कि भारतीय जनता पार्टी भी नहीं कर पाती है। चिराग इतना ही नहीं रुके, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के साथ जाने पर तेजस्वी यादव को लताड़ लगाई है और कहा है कि राजनीति में जो विचारधारा होती है उस विचारधारा पर कायम रहना सबसे अहम बात है। हमने जिस विचारधारा को लेकर चला है, रामविलास पासवान के विचारधारा को लेकर चला है और नीतीश कुमार ने रामविलास पासवान के बारे में एक शब्द का प्रयोग किया था और कहा था कि हमारे बदौलत राज्यसभा के सांसद बने हैं, तो अब उनको जिस विधायकों पर घमंड था वो विधायक भी नहीं रहे, विधायकों की संख्या भी घट रही है। अब ऐसे में तेजस्वी को सोचना होगा कि वो क्या करेंगे। एक बार फिर से तेजस्वी यादव पर चिराग पासवान ने हमला बोला है और ये हमला अब नीतीश कुमार से बड़ा हमला है, इसलिए कि नीतीश कुमार बार बार लालू प्रसाद यादव का जिक्र करते थे, लेकिन चिराग पासवान ने पहली बार लालू का जिक्र किया है। उनके बयानों को सुनवाते हैं।
वो वो चिराग पासवान के हितों की चिंता नहीं करें भैया, आज की तारीख में सरकार में आप हैं और आप एक ऐसे व्यक्ति के साथ आपने सरकार में गठबंधन किया है जो आपके सामने आप ही के मंच पे खड़े होकर आपके नेताओं के अतीत में किए गए कार्यशैली के ऊपर सवाल उठाते हैं। आप ही के सामने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी प्रश्न उठाते हैं कि पंद्रह साल पहले का Bihar कैसा था, और ये कोई बहुत पहले की बात नहीं कर रहा मैं, हाल फिलहाल के दिनों की भी मैं बात कर रहा हूँ। तो ऐसे में जब मुख्यमंत्री जी आपके कार्यशैली पर सवाल उठाते हैं, आज की तारीख में सत्ता में आप हैं, आप Bihar के हित का काम कीजिए, आप अच्छा काम करेंगे भाई, मैं भी आपकी तारीफ करूँगा। पर चिराग पासवान कभी भी व्यक्तिगत हितों या व्यक्तिगत स्वार्थों के लिए कभी भी कोई निर्णय नहीं लेगा। जो भी निर्णय होगा वो सिर्फ और सिर्फ Bihar हित में लिया गया होगा।
उन्होंने ये भी कहा है कि चिराग पासवान भूल सकते हैं लेकिन रामविलास पासवान के समर्थक नहीं भूल सकते हैं और मोकामा और गोपालगंज में वो पता चल जाएगा।
बिल्कुल, और रामविलास पासवान जी के समर्थक कभी नहीं भूल पाएंगे कि मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी ने किस तरीके से उन्हें अपमानित करने का काम किया। उनके जीते जी ही नहीं, उनके निधन के बाद गोपालगंज और मोकामा के समर्थक मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के दिए गए कल के बयान को भी याद रखेंगे कि किस तरीके से उनके निधन के बाद उनके व्यक्तिगत पारिवारिक रिश्ते संबंधनों के ऊपर उंगली उठाई गई।
और जो अच्छे तरीके से नहीं उठाई गई है। तो गोपालगंज और मोकामा में लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास, मेरे नेता आदरणीय रामविलास पासवान जी के समर्थक मुख्यमंत्री जी के कल के बयान को भी याद रखेंगे और निरंतरता में मुख्यमंत्री जी के द्वारा किए गए अपमान को आप लोग को याद होगा 2020 में जब ये चुनाव को लेकर गठबंधन की जब घोषणा हुई थी पटना के किसी एक होटल में, उसकी घोषणा की गई थी, उसमें मुख्यमंत्री जी ने क्या कहा था कि अरे जाकर पूछिए रामविलास जी से कि आपने दो विधायकों की की वजह से वो राज्यसभा चले गए हैं क्या? उस वक्त उनका वो तंज कसना और अपने विधायकों की धौंस दिखाना, कहीं ना कहीं वो अपने विधायकों का दबदबा मेरे नेता के ऊपर तब जाहिर कर रहे थे जब मेरे नेता उस वक्त वेंटिलेटर पे थे। उस वक्त मुख्यमंत्री जी बोल रहे थे कि जाकर पूछिए रामविलास जी से, अपने दो विधायकों की वजह से चले गए। जो घमंड उनको था अपने विधायकों पर, Bihar की जनता ने 2020 में उनके विधायकों का को लेकर उनके घमंड को ही तोड़ने का काम किया। जो उस वक्त वो घमंड से बोलते थे कि हमारे इतने विधायक, हमारे विधायकों ने इनको जिताकर राज्यसभा भेजा, Bihar की जनता ने उनके विधायकों की संख्या आदि से ज़्यादा कम कर दी, तीसरे नंबर की पार्टी इनको बना दिया। तो सही बोल रहे हैं राजद के नेता, गलत नहीं बोल रहे हैं, सही बोल रहे हैं कि गोपालगंज और मोकामा के लोग इस बात को भूलेंगे नहीं, मेरे नेता के समर्थक इस बात को भूलेंगे नहीं कि मुख्यमंत्री ने किस तरीके से उनका अपमान किया।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतनी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one.